Mi 11X and Poco F3 के लिए Android 15 बिल्ड आया हुआ है और इसका कंप्लीट रिव्यू करने वाला हूँ। Installation हालांकि सिंपल ही है, जैसे आप एंड्रॉयड 13 या एंड्रॉयड 14 को इंस्टॉल करते थे उसी तरीके से सेम ही जो है Installation रहेगा, जो कि डिस्क्रिप्शन पे भी मैं दे दूंगा। और इसमें जो है कौन-कौन से फीचर हमें देखने को मिलते हैं Android 15 के, उनके बारे में बात करेंगे। जो है Project Pixelage जो है रोम है 2.0 वर्जन के साथ में आता है, अनऑफिशियल Android 15 बिल्ड है। तो सारी चीज़ों के बारे में हम आगे वीडियो में बात करेंगे, तो लास्ट तक वीडियो में जो है बने रहेगा। और रोम कितना स्मूथ है उन सब के बारे में भी बात करेंगे। तो चलिए वीडियो हम स्टार्ट कर लेते हैं। अबाउट फ़ोन के अंदर ही जो है यहाँ पे बैटरी इन्फॉर्मेशन मिल जाता है। हालांकि साइकिल काउंट जो है सही से काम नहीं करता है, बाकी की जो डिटेल्स हैं वो आपको यहाँ पे मिलेंगी। एंड्रॉयड वर्जन में जाओगे तो एंड्रॉयड वर्जन 15 है जो कि कुछ इस तरीके का मिलता है। और इसका ईस्टर एग जो है वो आपको यहाँ पे एंड्रॉयड 14 जैसा देखने में ही मिलेगा, बिल्कुल सिमिलर जैसा एंड्रॉयड 14 में था उसी तरीके का ईस्टर एग यहाँ Android 15 में भी मिलता है। एंड पिक्सल लार्ज का यहाँ पे Project Pixelage का अगर देखोगे 2.0 वर्जन है, सिक्योरिटी पैच सितंबर 2024 का है और कर्नल इसके अंदर 4.19 बेस्ड नो कर्नल मिलता है। और क्यू एस पैनल का जो एनिमेशन है 60 हर्ट्ज़ पे मैं यूज़ कर रहा हूँ, काफ़ी स्मूथ है। तो एनिमेशन Android 15 में मेरे हिसाब से काफ़ी बेटर रहने वाले हैं यहाँ पे। एंड पावर मेन्यू मिल जाएगा एडवांस रिस्टार्ट के साथ में, इंटरनेट टाइल पे आपको हॉटस्पॉट मिलेगा और यहाँ पे भी एनिमेशन काफ़ी अच्छा मिलेगा। टाइल्स भी इसके अंदर वैसे देखें तो काफ़ी है, सेपरेट टाइल भी वाईफाई मोबाइल डाटा का है और टाइल्स भी काफ़ी इसके अंदर हमें जो है मिल जाते हैं। स्क्रीन रिकॉर्डिंग में जैसे कि Android 15 में जो है आप यहाँ पे इंटायर स्क्रीन और सिंगल ऐप रिकॉर्ड करने के मिलता है, जो कि हमें एंड्रॉयड 14 से मिल रहा था, बट ये Android 15 के साथ भी ये देखने को आपको मिलेगा, ऐड किया गया उसमें भी। एंड स्क्रीन रिकॉर्डिंग के साथ एक चीज़ अच्छा मेरे को यहाँ पे लगा कि Android 14 में थोड़ा लाइट लैग जो करता था, यहाँ पे बिल्कुल भी कोई असर ही नहीं हुआ स्क्रीन रिकॉर्डिंग का। जैसा नॉर्मल एनिमेशन था उसी तरीके का स्क्रीन रिकॉर्डिंग के साथ में भी, तो स्मूथ रहने वाला स्क्रीन रिकॉर्डिंग के साथ में भी आपका एनिमेशन और लैग नहीं करता। वॉल्यूम पैनल की हाइट अब पहले से ज़्यादा आपको देखने को मिलेगी, यहाँ पे आप देख सकते हो, जो कि Android 14 के मुकाबले। और साथ साथ मोर में आओगे तो यहाँ पे जो वॉल्यूम पैनल है ये भी जो है काफ़ी मोटे अब पहले से अलग देखने को मिल जाते हैं, तो ये भी चेंज हुआ है। एक्सपेंड वॉल्यूम पैनल अभी फ़िलहाल नहीं मिलता। ऐप ओपनिंग एनिमेशन ये भी जो है काफ़ी स्मूथ रहने वाले हैं, तो यहाँ पे भी दिक्कत फ़िलहाल बिल्कुल भी नहीं है। तो एनिमेशन खासकर अगर हम देखें तो इस रोम के अंदर काफ़ी अच्छा और स्मूथ मिल जाता है। स्क्रीनशॉट के साथ डिलीट का ऑप्शन नहीं है, शेयर एडिट का जो है मिल जाता है यहाँ पे। और साइड में सेलेक्ट है जो कि काम कर रहा है। और यहाँ पे अगर आप जो है इसका स्प्लिट स्क्रीन यूज़ करते हो तो आपको बता दूँ ये भी यहाँ पे भी एक न्यू फीचर है, जैसे कि दो ऐप का हम यहाँ पे स्प्लिट स्क्रीन यूज़ कर रहे हैं। तो Android 14 में तो कोई भी सेव का ऐसा ऑप्शन नहीं आ रहा था, बट इसमें क्या है कि अगर आप जैसे कि इन दोनों को सेव करना चाहते हो, सेम बाद में ओपन करना चाहते हो, तो यहाँ पे आपको जो है इसके आइकन पे टैप करना होगा यहाँ पे रिसेंट पे, और यहाँ पे देखोगे तो सेव ऐप पेयर का जो है ये ऑप्शन मिल जाता है, जो कि आपके होम स्क्रीन पे इस तरीके से सेव हो जाएगा। शॉर्टकट एक, उस पर टैप करोगे तो उन्हीं दोनों एप्लीकेशन का डायरेक्ट आपको स्प्लिट स्क्रीन देखने को मिलेगा। तो ये न्यू जो है फीचर आपको Android 15 के साथ देखने को मिल जाता और इसको आप आराम से यूज़ कर पाओगे, और चाहो तो यहाँ से होल्ड करके यहीं पे डिलीट भी ईजिली कर सकते हो। तो इस तरीके का जो है ये आपको न्यू जो है यहाँ पे देखने को मिलेगा ये स्प्लिट स्क्रीन। और अब चलते हैं कैमरे की तरफ। तो कैमरा यहाँ पे लाइका का मिल जाएगा। वीडियो रिकॉर्डिंग में हालांकि फोर के सिक्सटी एफ एस तक रिकॉर्ड कर पाओगे, एट के वाले ऑप्शन को इग्नोर करो। एंड मोर में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। बाकी कैमरे का जो वर्जन है यहाँ पे वो आपको 4.9 वर्जन के साथ मिलता है, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे ये तो ये है। और जी कैम अगर आप यूज़ करते हो तो इंस्टॉल कर लेना, अच्छे से काम कर रहा है। जी कैम को लेकर के कोई भी दिक्कत नहीं है। ऑडियो एफेक्ट्स जो है इसके अंदर आपको मिलेगा। एंड यहाँ पे जो है डी आर एम इन्फो है, उसे वाइड वाइन एल वन का सपोर्ट मिलता है, बट यहाँ पे D R M info open नहीं हो रहा था। जैसे कि अभी Android 15 लेटेस्ट आया है, तभी जो है कुछ ऐप थर्ड पार्टी क्रैश करेंगे और कुछ प्ले स्टोर के भी एप्लीकेशन इस तरीके से फ्रीज हो सकते हैं। तो ये दिक्कत भी अभी देखने को मिलेगी कुछ एप्लीकेशंस पे। एंड डॉल्बी एटमॉस वर्किंग है, बट कभी कभार जो है काम नहीं करता है, तभी थोड़ा बग है। एंड ओके गूगल का यूज़ आप कर पाओगे। कर्नल एसू का सपोर्ट ये भी जो है यहाँ पे मिल जाएगा। और इसके अंदर में गूगल फोटो के साथ में आपको अनलिमिटेड स्टोरेज का जो सपोर्ट है वो देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे एक जो है ऐप और मिलता है पिक्सल स्टूडियो, जो कि आपका यहाँ पे एआई वाला, यहाँ पे कुछ भी आप टाइप करते हो वही इमेज आपको क्रिएट करके देगा। जैसे कि हिस्ट्री में मैं आपको दिखा दूँ तो यहाँ पे डॉग विद स्मार्टफोन जैसे कि मैं सर्च किया था तो यहाँ पे जो है ये मुझे देखने को मिला था। अब यहाँ पे आपको ऑप्शन भी दे दिया गया है इसके अंदर में कि आपको किस तरीके का चाहिए, एनिमे वाला, थ्री डी में, कार्टून में या स्केच में चाहिए, वो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो। तो इस तरीके से यूज़ कर पाओगे और अच्छे से काम कर रहे तो ये फिलहाल यूज़ कर पाओगे। कस्टम इमेज भी यूज़ कर सकते हो, बट उसमें जो है यहाँ पे पता नहीं क्यों बार बार एरर आ जा रहा था, इमेज का ट्राई किया बट एरर आ रहा था। और पिक्सल का वेदर ऐप भी यहाँ पे रहने वाला है, तो इस तरीके का जो है ये रहेगा। और प्ले स्टोर यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट हमें सर्टिफाइड देखने को मिलता है, तो ये अच्छी चीज़ है। आप सेफ्टी नेट बिल्कुल इसके अंदर पास है, तो बैंकिंग ऐप्स जो है अच्छे से यूज़ कर पाओगे। इसको लेकर के कोई भी प्रॉब्लम आपको देखने को यहाँ पे नहीं मिलने वाला है। और एक चीज़ और आपको बता दूं कि आप जो है ऐप इन्फो में जाओगे किसी भी ऐप में, तो यहाँ पे आर्काइव जो है, यहाँ पे आप देखोगे आर्काइव वाला, तो ये आपको जो है इसके अंदर देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ से सिंपली आप जब करोगे इसको आर्काइव, तो क्या है कि यहाँ पे आप देख सकते हो एप्लीकेशन आपका डिलीट हो चुका है, लेकिन आइकन है और उस पर डाउनलोड का सिंबल भी देखने को मिल रहा है। यानी कि आपका जो सेटिंग्स है बिल्कुल सेव रहेगा, सिर्फ एप्लीकेशन आपका डिलीट हो चुका है और उस एप्लीकेशन की जो सेटिंग्स आपके कर रखे थे वो सेम रहेगी। इस पर जैसे ही टैप करोगे वापस से जो है ये डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा और डाउनलोड हो जाएगा। उसके बाद आप ओपन करोगे तो आपकी जो सेटिंग्स तो बिल्कुल सेम मिलने वाली थी। ये भी जो है Android 15 के साथ ये न्यू फीचर आपको देखने को यहाँ पे मिलने वाला है, जो कि अभी फ़िलहाल ऐड किया गया Android 15 में। एंड वॉलपेपर एंड स्टाइल के अंदर आओगे तो यहाँ पे सेटिंग्स तो सिमिलर है, बट यहाँ पे भी थोड़ा चेंज हुआ है वॉलपेपर का प्रीव्यू और कलर जो कॉन्ट्रास्ट है ये भी वैसे, हालांकि ये भी जो है यहाँ पे न्यू तो नहीं कह सकते, ये जो है डेवलपर ऑप्शन में था जो कि अभी वॉलपेपर एंड यहाँ पे मिल रहा है वॉलपेपर एंड स्टाइल के अंदर में।
एंड यहाँ पे अगर आप इमेज सेट करते हो, वॉलपेपर सेट करते हो, तो ये तो वॉलपेपर इसके साथ आता है, बट प्रीव्यू आप देख सकते हो ये चेंज हो चुका है। सेट करने जाओगे तो इस तरीके का ऑप्शन मिलेगा यहाँ पे लॉक स्क्रीन और होम स्क्रीन का, अनटिक या टिक आप कर सकते हो यहाँ से कहाँ पे आपको सेट करना है। तो ये भी Android 15 के साथ जो है चेंज हो चुका है, तो यहाँ पे भी चेंजेस आपको देखने को मिलेंगे। छोटे मोटे और भी चेंजेस हैं जिनके बारे में वीडियो में उतना ज़्यादा नहीं गया हूँ, धीरे धीरे आगे के अपडेट्स के साथ बताऊँगा। बाकी लॉक स्क्रीन के अंदर क्लॉक तो सेम ही है, पहले की तरह मिल जाता है यहाँ पे। और मोर लॉक स्क्रीन ऑप्शन में भी आपको सिमिलर ही मिलेगा, always show time and info ये यहाँ पे देखने को मिलेगा और अच्छे तरीके से काम कर रहा है, इसको लेके भी कोई प्रॉब्लम हालांकि नहीं है। तो ये बिल्कुल काम कर रहा है, लिप टू चेक फ़ोन है, बैक स्क्रीन फ़ोन नोटिफिकेशन भी यहाँ पे रहेगा। और लॉन्चर इसके अंदर में पिक्सल लॉन्चर हमें मिल जाता है। और अब हम चलते हैं कॉलिंग की तरफ। तो यहाँ पे कैरियर वीडियो कॉल का बग रहेगा। वाईफाई कॉलिंग जो है ये अच्छे तरीके से काम कर रहा है और जो प्रॉक्सिमिटी सेंसर है ये भी अच्छे तरीके से वर्किंग है। और इसके अंदर कॉल रिकॉर्डिंग वर्किंग है, बट अलर्ट कर देता है कॉल रिकॉर्डिंग। और यहाँ पे Bluetooth device, media and calling दोनों पे अच्छे से काम कर रहा है, उस पर आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं मिलेगा। अब चलते हैं हम थोड़ा सा यहाँ पे इसके विजेट्स की तरफ। तो यहाँ पे भी कुछ चेंजेस हुए हैं, जैसे कि पहले Android 14 में क्या था कि अगर आप टैप करते थे किसी भी विजेट्स में तो टैप करने पे कुछ भी नहीं होता था, होल्ड करके ही डायरेक्ट जो है ऐड करना पड़ता था। बट अभी अगर आप देखोगे तो टैप करने पे अब जो है ऐड का ऑप्शन हमें देखने को मिलता है, जो कि पहले ये नहीं था। तो Android 15 में अब आपको यहाँ पे टैप करने पे भी ऐड का ऑप्शन मिल जाता है, होल्ड करके तो ऐड कर ही सकते हो, लेकिन यहाँ पे टैप करने पे भी जो है अब ऐड का ऑप्शन देखने को मिलता है, यहाँ से टैप पे भी आप ऐड कर पाओगे। तो ये एक चेंज यहाँ पे रहने वाला है। तो ये भी जो है आपको विजेट्स के अंदर चेंजेस मिलते हैं। और अब यहाँ पे जैसे कि अभी जो है लेटेस्ट Android 15 के अंदर वेब कैम यूज़ करने का बताया गया, पीसी से अगर आप कनेक्ट करते हो तो डायरेक्ट वेब कैम की तरह अपने फ़ोन के कैमरे को यूज़ कर पाओगे। बट यहाँ पे अभी वो ऑप्शन मुझे देखने को नहीं मिला, मे भी साथ तक जो है ये अपडेट के साथ देखने को मिले आगे। तो फिलहाल यहाँ पे अभी तो मुझे देखने को ऐसा कुछ नहीं मिला है। एंड बैटरी बैकअप की बात करें तो टू आवर एट्टी परसेंट ब्राइटनेस पे वीडियो प्ले करने के बाद नाइन्टी थ्री परसेंट बैटरी मिली है। तो बैटरी बैकअप भी फिलहाल मुझे अच्छा लगा इसका। और यहाँ पे चार्जिंग टाइम की बात करें तो 78% चार्ज करने में वन आवर फोर्टीन मिनट का टाइम इसके अंदर में लगा है। और बैटरी ड्रेन अगर देखें तो 86% नाइट में था और मॉर्निंग में जो है यहाँ पे 83% मिला, यानी कि वही नॉर्मल ही है बैटरी ड्रेन, 3% का बैटरी ड्रेन यहाँ पे मिला है इसके अंदर में। और अब चलते हैं सेटिंग में, तो एक और चेंज है बैक जेस्चर वाला। बैक जेस्चर जो एनिमेशन है उसमें अब चेंज हो गया कि बैक में जो भी आप एप्लीकेशन से भी बैक करते हो तो प्रीवियस एप्लीकेशन कौन सी यूज़ करे तो वो भी आप देख सकते हो यहाँ पे, या सेटिंग से बैक करते हो तो बैक सेटिंग उसकी कौन सी थी पिछली सेटिंग्स प्रीव्यू देख सकते हो, ये देखने को आपको मिल जाता है अभी यहाँ पे Android 15 के साथ में। वहीं नेटवर्क एंड इंटरनेट में जाओगे तब क्या क्या हुआ कि सिम के अंदर जाओगे तो डायरेक्ट आपको पहले data user mobile data enable करने का नहीं मिलता था, अब उसी के अंदर मोबाइल डाटा इनेबल करने का भी मिलेगा। और साथ साथ जो है सिम वाली जो सेटिंग्स है उसके अंदर अब डायरेक्ट शो करता है नंबर, जो कि पहले नंबर शो नहीं करता था। और उसे प्रेफर्ड नेटवर्क इसके अंदर में आपको थ्री जी, फोर जी और फोर जी और फाइव जी के जो हैं वो मिल जाएंगे।
तो ये चीज़ें रहेंगी। वाईफाई कॉलिंग भी वहीं से इनेबल कर लेना। तो अब नंबर डायरेक्ट शो करता है, जो कि पहले शो नहीं करता था। आई नंबर भी शो करने लगा है अब, जो कि हाइड रहता था पहले। बाकी यहाँ पे आपका स्पीड जो कि गीगाहर्ट्ज़ फाइव गीगाहर्ट्ज़ तक का यहाँ पे मिल जाएगा। इंस्टेंट हॉटस्पॉट भी है और प्राइवेट डीएनएस यहाँ पे नॉर्मली मिलेगा। नेटवर्क ट्रैफिक इंडिकेटर आपको मिल जाता है नेटवर्क एंड इंटरनेट के अंदर में ही। एंड कनेक्टेड डिवाइसेस के अंदर यहाँ पर कनेक्शन प्रेफरेंसेस में जाओगे तो कास्ट बिल्कुल काम कर रहा है। और ऐप्स के अंदर हम चलते हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे आपको दिखा दूँ असिस्टेंट है जो कि वर्किंग है। बाकी यहाँ पे क्लोन्ड ऐप अभी फ़िलहाल तो देखने को नहीं मिलता। एंड लॉन्चर पिक्सल लॉन्चर रहेगा। नोटिफिकेशन के अंदर भी यहाँ पे फ्लैश नोटिफिकेशन जो है वो आपका मिलेगा, बिल्कुल काम कर रहा है। और बैटरी के अंदर थर्मल प्रोफाइल है, यहाँ पे थर्मल प्रोफाइल्स हमें मिल जाता है जो कि अच्छे तरीके से काम करेगा। बैटरी यूजर्स है, बैटरी सेवर है, बैटरी मैनेजर भी है और बैटरी परसेंटेज भी यहीं से आप इनेबल कर पाओगे। तो कुछ इस तरीके का जो है ये मिलने वाला है। और ऐसे यहाँ पे जो है इसके स्टोरेज में भी चेंज हुआ है कि अब जो है सिस्टम का अलग एक फोल्डर, एक कैटेगरी बनी हुई है जिसमें आपको Android 15 का स्टोरेज मिल जाएगा। टेम्प्रेरी सिस्टम फाइल भी अब मिलेगा जो कि एंड्रॉयड 14 में ऐसा कुछ बना नहीं था, लेकिन अलग अभी आपको देखने को मिलेगा। एंड साउंड एंड वाइब्रेशन में यहाँ पे ऑडियो विल प्ले ऑन का ऑप्शन यहाँ पे मिल जाता है। और साथ ही साथ नीचे जो है यहाँ पे मल्टीपल सिम पे रिंगटोन लगाने के लिए मिल जाएगा। मीडिया का भी सेटिंग सिमिलर ही रहेगा। और यहाँ पे जो है वाइब्रेशन एंड हैप्टिक दिया गया है जो कि यहाँ पे मिल जाएगा। उसे Android 15 के अंदर कस्टम वाइब्रेशन देखने को मिलेगा, जो कि इसके अंदर अभी नहीं है, लेकिन आगे अपडेट के साथ साथ तक ऐड किया जाएगा। और फिर नीचे बाकी के जो साउंड के ऑप्शन है वो मिल जाएंगे। तो यहाँ पे और कुछ ऐसा चेंज देखने को फ़िलहाल तो नहीं है। क्लियर स्पीकर भी रहने वाला है इसके अंदर में, ये भी दिया हुआ है। और चलते हैं हम यहाँ पे नेक्स्ट सेटिंग्स जो कि हमारी है डिस्प्ले की सेटिंग्स यहाँ पे। तो डिस्प्ले की सेटिंग में उसे डार्क थीम के अंदर कोई भी ब्लैक बैकग्राउंड का ऑप्शन नहीं मिलता, नॉर्मल डार्क थीम ही है सिर्फ। आइकन मैनेजर दिया हुआ है, आइकन मैनेजर के अंदर में भी ऐसा कुछ आपको वोल्टी आइकन नहीं मिलता इसके अंदर। नाइट लाइट है, कलर्स है एंड यहाँ पे भी कलर कॉन्ट्रास्ट रहेगा। रोटेशन नॉर्मल है, स्मूथ डिस्प्ले डायरेक्ट दिया हुआ है इसके अंदर में। टैप टू वैक मिल जाता है। हालांकि इसके अंदर में आपको जो है यहाँ पे हाई ब्राइटनेस मोड का भी बग मिलने वाला है, हाई ब्राइटनेस मोड का बग रहेगा, पर ऐप रिफ्रेश रेट भी है। और स्क्रीन सेवर भी एक न्यू ऐड किया गया Android 15 का। तो यहाँ पे मैं प्रीव्यू आपको दिखा दूँ, तो थोड़ा सा वीडियो भी फास्ट कर दे रहा हूँ, ज़्यादा टाइम भी यहाँ पे वेस्ट ना हो, तो आप देख सकते हो कुछ इस तरीके का जो है ये यहाँ पे रोवर लैंड करता है, इस तरीके का जो है ये आपको प्रीव्यू मिलने वाला है। तो स्क्रीन सेवर भी एक जो है इसके अंदर न्यू ऐड किया गया Android 15 का। तो ये चेंजेस यहाँ पे रहेंगे। अब चलते हैं एक्सेसिबिलिटी की तरफ। तो ये हालांकि सिमिलर या एक्स्ट्रा डीम आपको यहाँ पे मिल जाएगा। और सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी के अंदर जाते हैं तो यहाँ पे सिर्फ अभी जो है आपको फिंगरप्रिंट मिलता है और यहाँ पे पैटर्न साइज अभी नहीं मिलता, तो हम यहाँ पे पिन ऐड करेंगे। और फेस अनलॉक जो है वो अभी जैसे कि इसके अंदर नहीं मिलता, आगे अपडेट्स के साथ ही देखने को मिलेगा आगे। अभी तो यहाँ पे जो है फिंगरप्रिंट में touch to unlock at any time मिलता है। इसको अगर आप ऑफ कर दोगे तो ऑफ स्क्रीन पे फिंगरप्रिंट आपका काम नहीं करेगा।
तो हम यहाँ पे देखते हैं हमारा फिंगरप्रिंट का रिस्पॉन्स कैसा है। फिंगरप्रिंट का जो रिस्पॉन्स है वो फिलहाल काफ़ी अच्छा है, स्मूथ है एनिमेशन भी, और इन्हेंस पिन प्राइवेसी ये मिल जाएगा सेटिंग में। और एक, एक बग और आपको इसके अंदर मिलता है, फिंगरप्रिंट जो इंडिकेटर का पोजीशन है वो देखोगे यहाँ पे फिंगरप्रिंट के पास होना चाहिए, बट देखोगे लेफ्ट साइड टॉप पे बिल्कुल देखने को मिल रहा है। इसी बस में दिक्कत नहीं है। Redmi Note 10 Pro का भी रिव्यू किया था, एक रोम का Android 15 का किया हूँ, उसमें भी जो है सेम ही बग देखने की ये चीज़ का मिला है। तो मे भी अपडेट के साथ ये भी जो है फिक्स होगा। अब आते हैं मेन यहाँ पे जो फीचर्स के बारे में, जो कि सबसे बेस्ट लगा Android 15 में, प्राइवेट स्पेस। इस पर आप अलग पैटर्न पासवर्ड जो है आप अपना ऐड कर सकते हो, लॉक स्क्रीन वाला ऐड करने की जरूरत नहीं है, सेम चाहो तो सेम भी ऐड कर सकते हो, बट अलग भी आप ऐड कर पाओगे। तो मैं यहाँ पे सेटअप सारा कंप्लीट कर लेता हूँ, जैसे कि मैं यहाँ पे मेरा ये डन हो चुका है। अब जो है यहाँ पे आप लॉन्चर के अंदर ही सबसे नीचे आप देखोगे तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा प्राइवेट। इसको यहाँ से आप डायरेक्ट अनलॉक कर सकते हो फिंगरप्रिंट से, जो भी आप अलग ऐड कर रखे हो। अब यहाँ पे जो है देखोगे तो ये सभी एप्लीकेशन प्राइवेट स्पेस में हमें देखने को मिल रहे हैं। इनमें आपको वापस से लॉगिन अपना करना पड़ेगा जो भी, क्योंकि एक अलग स्पेस क्रिएट हो चुका है, जैसे कि MIUI में हमें पहले देखने को मिलता था या हाइपर ओएस में अभी देखोगे सेकेंड स्पेस मिलता है, उस तरीके का जो है ये एक प्राइवेट स्पेस आपका क्रिएट कर देगा। और इंस्टॉल पे जाओगे तो आपका प्ले स्टोर है जिस पे आपको अपना न्यू आईडी लॉगिन करना पड़ेगा, वही सेम भी कर सकते हो। तो यहाँ से लॉगिन करना पड़ेगा अलग स्पेस, क्योंकि ये यहाँ पे तो वापस करना पड़ेगा। और ये जो है लॉक भी कर सकते हो, तो यहाँ से आप अलग एक स्पेस जो है यूज़ कर पाओगे, जो कि काफ़ी अच्छा फीचर लगा मुझे, सबसे बेस्ट Android 15 में ये लगा। और इसका बैक जेस्चर जो है ये और वेब कैम वाला जो है, और यहाँ से प्राइवेट स्पेस को लॉक करने के लिए दिया गया है, और हाइड कर सकते हो प्राइवेट स्पेस को भी, जो कि आपको कहाँ से इनेबल करना है नीचे आपको ऑप्शन मिल जाते हैं यहाँ पे, तो इनको आप अनलॉक भी कर पाओगे ईजिली। एंड डिलीट करना चाहो प्राइवेट स्पेस तो भी आप यहीं से डायरेक्ट डिलीट कर सकते हो। तो ये सारी चीज़ें जो है मिलती हैं। तो आप बताना आपका Android 15 का जो फीचर सबसे बेस्ट एक दो जो है, कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको कौन सा सबसे बेस्ट लगा है। फिलहाल मुझे तो ये दो तीन जो मैं बताया मेरे को बेस्ट लगे हैं। और अब चलते हैं मोर सिक्योरिटी के अंदर, जो कि सिक्योरिटी में ही हमें यहाँ पे मिलता है। तो मोर सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी के अंदर आते हैं तो यहाँ पे नीचे नॉर्मल सेटिंग्स है, बाकी इग्नोर विंडो सिक्योर फ्लैग मिलता है, जिससे स्क्रीनशॉट स्क्रीन रिकॉर्डिंग की लिमिट्स को आप सभी ऐप से रिमूव कर पाओगे। और यहाँ पे ऐप लॉक तो फिलहाल अभी नहीं मिलता है, लेकिन ये जो रोम है बाय डिफ़ॉल्ट इनक्रिप्टेड आने वाला है। और नीचे लोकेशन है, सेफ्टी इमरजेंसी मिल जाएगा, डिजिटल वेलबींग का सपोर्ट रहने वाला है। सिस्टम के अंदर में यहाँ पे लैंग्वेज के अंदर ऐप लैंग्वेज का सपोर्ट मिलेगा बिल्कुल इसके अंदर में। और साथ ही साथ यहाँ पे रीजनल प्रेफरेंसेस है, temperature and first day week change करने के लिए। और मिस के अंदर जाते हो प्ले, जो कि गूगल प्ले इंटीग्रिटी प्रूफ मिल जाएगा, हाइड डेवलपर स्टेटस है तो ये भी यहाँ पे दिया हुआ है। वहीं जेस्चर के अंदर जाते हो तो स्वाइप टू स्क्रीनशॉट है, क्विक टॉर्च है, नेविगेशन मोड है जिसके अंदर आपका नॉर्मल सेटिंग्स यहाँ पे भी अगर हम देखें तो नॉर्मल ही है। और अगर आप बटन यूज़ करते हो तो थ्री बटन नेविगेशन भी दिया है, ये भी अच्छे से काम कर रहा है।
तो हम फिलहाल यहाँ पे जेस्चर यूज़ करते हैं, तो मैं जेस्चर सेलेक्ट कर लेता हूँ। लिफ्ट टू चेक फ़ोन है, press and hold power button मिल जाएगा जिसमें एडवांस रिस्टार्ट है और पावर मेन्यू को भी आप लॉक कर सकते हो, लॉक स्क्रीन के अंदर अलाउ करना चाहते हो नहीं, वो भी ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ है। डबल टैप चेक फ़ोन भी है, प्लेबैक कंट्रोल भी मिल जाएगा। एंड नीचे फिर आते हो तो यहाँ पे यूजर्स एंड रीसेट ऑप्शन ये सब आपको मिलेगा। वैसे इस रोम के अंदर आपको हाइड नॉच का ऑप्शन अभी फ़िलहाल नहीं मिलता है। और एंतुतु स्कोर की अगर बात करें तो eight lakh sixty two thousand twenty six हमें यहाँ पे एंतुतु स्कोर मिला इसके अंदर। और C P U throttle ninety two percent मिला है। इसका जो जिप स्कोर है मैक्स में two lakh forty five thousand है, एवरेज स्कोर two lakh thirty eight thousand जो है हमें यहाँ पे सी पी यू थ्रोटल मिला इसका। अब अगर बात करें गीकबेंच 6 के बारे में तो सिंगल स्कोर 1305 है और मल्टी स्कोर 3333 जो है हमें यहाँ पे स्कोर ये जो है मिला है। अब यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप फीचर की अगर बात करें तो बिल्कुल काम कर रहा है। तो व्हाट्सएप या टेलीग्राम कहीं से भी आप कहीं पे भी अगर आप ड्रैग एंड ड्रॉप करके इमेज इमेज फाइल ट्रांसफ़र करना चाहते हो ईजिली कर पाओगे। एंड इसके अंदर जो बूट एनिमेशन है पिक्सल 9 का जो लेटेस्ट बूट एनिमेशन है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है, गूगल वाला ही, तो ये पिक्सल का रहेगा। अब जो है यहाँ पे गेम स्पेस तो नहीं है, लेकिन यहाँ पे जो है गेम डैशबोर्ड का सपोर्ट मिल जाता है, तो इजीली आप एफ पी एस मीटर या बाकी के कुछ ऑप्शन जो दिए हैं उनका यूज़ आप कर पाओगे। स्क्रीन रिकॉर्डिंग ये सब आपको मिलता है। ग्राफिक में स्मूथ पे एक्सट्रीम तक मिलता है, एक्सट्रीम प्लस का ऑप्शन अभी फिलहाल हमें यहाँ पे अनलॉक देखने को नहीं मिलने वाला है, तो हम एक्सट्रीम पे ही खेलेंगे यहाँ पे, स्मूथ एंड एक्सट्रीम पे। और अगर आप परफॉर्मेंस को लेकर बात करूँ तो परफॉर्मेंस फिलहाल मुझे अच्छा लगा इसके अंदर में, बिल्कुल टॉप नॉच, बिल्कुल वैसी परफॉर्मेंस अभी फिलहाल तो नहीं है, लेकिन यहाँ पे आपको अच्छी परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएगी। ख़राब नहीं है कि आपको ब-, काफ़ी ज़्यादा दिक्कत हो क्लासिक के अंदर, ऐसा कुछ फिलहाल देखने को मुझे नहीं मिला। तो परफॉर्मेंस मेरे हिसाब से यहाँ पे आपको दिक्कत होने वाली नहीं है, अच्छी परफॉर्मेंस के साथ जो है रोम आता है और बैटरी बैकअप भी अच्छा मिल जाएगा। और एनिमेशन तो काफ़ी अच्छा है, खासकर स्क्रीन रिकॉर्डिंग के साथ। ज़्यादातर रोम्स में एंड्रॉयड 14 में क्या होता था कि थोड़ा लैग करता था, बहुत ज़्यादा हैवी लैग तो नहीं देखा था, लेकिन थोड़ा बहुत लैग करता था, कुछ कुछ में हैवी भी रहता था, लेकिन ज़्यादातर थोड़ा बहुत लैग कर रहा था। लेकिन यहाँ पे जो है स्क्रीन रिकॉर्डिंग के साथ जैसा नॉर्मल एनिमेशन था इसका 60 हर्ट्ज पे मैं यूज़ कर रहा था, उसी तरीके का स्क्रीन रिकॉर्डिंग के साथ में भी था। तो ये चीज़ जो है काफ़ी अच्छा लगा इसके अंदर। तो यहाँ पे फिलहाल ये रोम जो है आगे के अपडेट्स के साथ Android 15 के जो एनिमेशन है मेरे हिसाब से काफ़ी बेटर रहेंगे एंड्रॉयड 14 के मुकाबले। तो देखते हैं भी जो है आगे के जो रोम्स और भी आएंगे अभी, तो आगे देखेंगे। अभी तो अल्फ़ा बीटा ये सब भी आएंगे, अल्फ़ा ही चल रहा है अभी तो बिल्ड, बीटा आएगा उसके बाद स्टेबल आएगा, तो अभी टाइम है महीनों, तो अभी फ़िलहाल वेट करें। अगर आप यूज़ करना चाहते हो यूज़ कर सकते हो, बट कुछ एप्लीकेशन खासकर थर्ड पार्टी एप्लीकेशन आपके अगर यूज़ करते हो तो उन सब में प्रॉब्लम हो सकता है, तो ध्यान से अभी अगर आप इंस्टॉल करोगे तो क्रैश करेंगे, या फिर प्ले स्टोर के भी कुछ एप्लीकेशन शायद तक ओपन करो तो फ्रीज हो जाए, जैसे डी आर एम इन्फो वाला मैं ओपन किया था तो फ्रीज हो रहा था, ओपन नहीं हो रहा था प्रॉपर। तो इस तरीके के इश्यूज फिलहाल अभी आ सकते हैं एप्लीकेशन को भी लेकर के। तो यही था आज की इस वीडियो में, और ज़रूर आप जो है बताइएगा कि आपका Android 15 के फीचर्स कौन से अच्छे लगे, दो तीन जो आपको ज़्यादा अच्छे लगे, जैसे कि मैं आपको बताया, तो आप ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। तो यही था आज की इस वीडियो में। एंड वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे कर लीजिए ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिल जाए। Thanks for watching.